ध्यान एक अकेला ऐसा मार्ग है जो हमारे जीवन की सौ सौ समस्याओं का समाधान करने में समर्थ है। ध्यान से हमें जो ऊर्जा मिलती है वो अन्य किसी भी मार्ग से प्राप्त नहीं होती। अन्य साधनों से जो ऊर्जा मिलती है वो भौतिक ऊर्जा होती है और जीवन केवल भौतिक ऊर्जा पर ही संचालित नहीं होता, बल्कि शरीर संचालित होता है मन की प्रेरणा से और मन संचालित होता है व्यक्ति की अपनी आत्मा की ऊर्जा से। तो व्यक्ति की मूल ऊर्जा व्यक्ति की स्वयं की आत्मा है, व्यक्ति की स्वयं की चेतना है। ये पूरा संसार, ये पूरा संसार ऊर्जा से भरा हुआ है। ऊर्जा पर ध्यान नहीं देते हैं, इसीलिए हम बाह्य संसाधनों पर ज़रूरत से ज़्यादा ध्यान देने लग जाते हैं। आज अगर आप सामने साधनानिष्ठ लोग बैठे हैं, आप सब में अगर फ़र्क नज़र आता है तो केवल फिजिकल पार्ट पर ही नज़र आ रहा है। ऊर्जा तो सबकी एक जैसी है, ऊर्जा तो सबकी एक जैसी है। जो ऊर्जा मुझ में है वही ऊर्जा आप में है, और जो ऊर्जा आप में है वही ऊर्जा मुझ में है। सच तो ये है कि संसार में कहीं भी चले जाओ, हर जगह एक ही चीज काम करती है, वो है क्या है? ऊर्जा, एनर्जी। यहां इस पूरे साधना सभागार में भी वही ऊर्जा है। अगर आपको लगता है कि यहां पर हवा है तो हवा में भी ऊर्जा है, हवा में प्राण शक्ति व्याप्त है। आपके कमरे में भी ऊर्जा है, मंदिर जी में भी ऊर्जा है, और आप अगर स्नान घर में बैठकर स्नान कर रहे हैं तो वहां पर भी वही ऊर्जा है। पूरा संसार ऊर्जा से संचालित है। सच तो ये है, ऊर्जा है तो शरीर काम कर रहा है, शरीर में से ऊर्जा निकल गई तो शरीर क्या है? मृत है।
पर हमने कभी यह बोध तो पाया ही नहीं कि हम भी यहीं के मुसाफिर हैं और एक दिन हमें भी यहीं पर आना है। हमें लगता है कोई और मरा उसे छोड़ के आ गए, हम तो अभी भी जिंदा का जिंदा हैं। तो जो ऊर्जा उसमें से निकल गई तो वही चेहरा था जिससे लोग प्यार करते थे, वही बाल थे जिसको हम दिन भर डाई कर करके संवारा करते थे, वही हाथ पांव थे जिसको हम जिम में जाकर के एक्सरसाइज करके और दुरुस्त रखते थे। तो सारा शरीर वही रहा, पर एक चीज उसमें से निकल गई। क्या? वो ऊर्जा निकल गई। उसी ऊर्जा का दूसरा नाम है आत्मा। आपके पास डेढ़ लाख का मोबाइल है और आपके पड़ोसी के पास केवल डेढ़ हजार का मोबाइल है। आप कौन सा मोबाइल लेना पसंद करेंगे, डेढ़ हजार वाला या डेढ़ लाख वाला? हाँ, मुझे पता है आप यही जवाब देंगे, डेढ़ लाख वाला। पर अब मेरा सवाल ये है, आपने कहा डेढ़ लाख वाला, लेकिन अब अगला सवाल ये है कि डेढ़ लाख और डेढ़ हजार वाले में फर्क ये है कि डेढ़ लाख वाला मोबाइल डिस्चार्ज है और डेढ़ हजार वाला मोबाइल चार्ज है। अब आप कौन सा मोबाइल लेना चाहेंगे? हैं? कौन सा? डेढ़ हजार वाला। तो मूल्य न तो डेढ़ लाख का है और न ही डेढ़ हजार का है, मूल्य है उसके चार्ज का, मूल्य है उसके चार्ज का। आपके सामने दो विकल्प दिए जा रहे हैं, एक है मारुति कार और दूसरी है बीएमडब्ल्यू कार। आप कौन सी कार लेना चाहेंगे? बीएमडब्ल्यू। हाँ, हर आदमी का यही सपना होगा बीएमडब्ल्यू, लेकिन दोनों में फर्क ये है कि बीएमडब्ल्यू तो कार आपको मिल जाएगी बैठने के लिए, लेकिन उसका ब्रेक फेल है, और मारुति कार जिसकी कीमत केवल पांच लाख है लेकिन ब्रेक अच्छी तरह से काम कर रहा है। आप किस गाड़ी में बैठना चाहेंगे? हैं? ब्रेक वाली में। तो ले दे करके आखिर मूल्य किस चीज का हो रहा है? उसमें रहने वाली ताकत और उसे नियंत्रित करने वाली शक्ति की ही असली ताकत है। बाकी सब चीज बाहर का खिलौना है। चार्ज है तो जीवन का उपयोग है और डिस्चार्ज है तो आदमी शमशान का मुसाफिर है, राहगीर है। ये ध्यान का दिव्य मार्ग व्यक्ति को चार्ज करने का मार्ग है। कौन सा मार्ग है ये?
चार्ज करने का मार्ग है। ध्यान का मार्ग स्वयं को चार्ज करने का मार्ग है। ध्यान का मार्ग स्वयं को नियंत्रित करने का मार्ग है। ध्यान का मार्ग स्वयं के द्वारा स्वयं पर अंकुश लगाने का मार्ग है। ध्यान का मार्ग स्वयं के द्वारा स्वयं को जानने का मार्ग है। तो एक प्रकार से ध्यान का मार्ग अर्थात संबोधि साधना का मार्ग व्यक्ति के रूपांतरण और उपचार के लिए है। यह मानते हुए कि जिसे लोग बकरी की मींगनियां कहकर गंदगी समझते होंगे, उन्हीं मींगनियों को अगर गुलाब के पौधे में डाल दी जाए तो वे मींगनियां मींगनियां नहीं रहती, वे मींगनियां भी उस पौधे के फूलों के लिए खाद का काम करती है और उसमें से खिले हुए फूल और सुगंधित फूलों को प्रकट करने का आधार बन जाती है। तो जब मिंगनियां बदल सकती है तो ये मन क्यों नहीं बदल सकता? जब मिंगनियां बदल सकती है तो मनुष्य क्यों नहीं बदल सकता? जब मिंगनियां बदल सकती है तो मनुष्य के लिए मुक्ति का द्वार क्यों नहीं खुल सकता? बहुत सारे मार्ग हैं इंसान के कल्याण के लिए, लेकिन उन सारे मार्गों में से एक दिव्य मार्ग है जिसका नाम है ध्यान। ध्यान शब्द का अर्थ होता है गौर करना। ध्यान शब्द का अर्थ होता है चित्त में चलने वाली वृत्तियों और व्यापारों को नियंत्रित करना। चित्त में चलने वाले अध्यवसायों और व्यापारों को किसी भी एक बिंदु पर स्थिर करने का नाम है ध्यान। ध्यान को हम दूसरे शब्दों में एकाग्रता भी कह देंगे, ध्यान को हम तीसरे शब्दों में सजगता भी कह देंगे, अवेयरनेस भी कह देंगे। शब्द बदलते चले जाएंगे, कुल मिलाकर एक ही काम करना है और वो है पुनः पुनः अपने आप पर गौर करो। ध्यान का मार्ग सिखाता है ध्यान करो, ध्यान करो, जीने का बड़ा मजा आएगा, जीने का ढंग बदल जाएगा। ध्यान करो, ध्यान करो। हर व्यक्ति ध्यान करे और जब ध्यान पूरा हो जाए और अपनी जीवनचर्या करनी प्रारंभ करे तो अपनी जीवनचर्या को भी ध्यान पूर्वक करे। अंडरलाइन कर लो।
व्यक्ति प्रतिदिन ध्यान करे और ध्यान करने के उपरांत अपनी जीवनचर्या के हर कार्य को ध्यान पूर्वक करे। गलती किससे होती है? हम्म? ध्यान चूकने से गलती होती है। एक अकेला मार्ग अगर ध्यान सद जाए तो आदमी से कभी गलती हो ही नहीं पाएगी, असंभव है। गलती होती तभी है जब ध्यान चूकते हैं। हमें डांट तभी मिलती है जब हमसे गलती होती है, और गलती तभी होती है जब हम ध्यान चूकते हैं। इसलिए जीवन के हर पहलू के साथ ध्यान को साधना जरूरी है। पहले के युग में और आज के युग में बुनियादी फर्क इतना ही आया है। पहले युग में अगर छात्र गुरुकुल में अध्ययन करने के लिए जाते थे तो वहां अध्ययन की शुरुआत ही प्रार्थना और ध्यान के साथ होती थी, और अब केवल सारी पढ़ाई केवल किताबों की पढ़ाई हो गई। व्यक्ति शिक्षित तो हो रहा है पर कोई भी व्यक्ति ज्ञानी नहीं हो पा रहा है। हम्म? व्यक्ति विद्वान तो हो रहा है पर व्यक्ति ज्ञानी नहीं हो पा रहा है, व्यक्ति समझदार नहीं हो पा रहा है। पढ़ लिख तो बहुत गया पर अपने कर्तव्यों का उसे बोध नहीं रह पाया है। इसीलिए हर व्यक्ति के लिए जरूरी है कि वो ध्यान करे। ऐसा ना समझे कि केवल बुजुर्ग ही ध्यान करे। ध्यान कोई रिटायरमेंट ले लेने वाले लोगों का मार्ग नहीं है, बल्कि ध्यान का मार्ग अगर युवा अवस्था में और सुधारता हूं, बचपन में और सुधारता हूं, अगर मां के पेट में ही अगर ध्यान का मार्ग व्यक्ति को मिल जाए तो व्यक्ति का पूरा जीवन अध्यात्ममय होगा। और तब व्यक्ति मां के कोख में अगर रहेगा तो ध्यान का मार्ग मिल जाए तो वहां बैठे-बैठे भी अगर किसी अभिमन्यु को चक्रव्यूह भेदन का मार्ग मिलता है तो यह मानकर चलें किसी व्यक्ति को उसके मां की कोख में ही अगर सारे वेदों का ज्ञान प्राप्त करके वो अष्टावक्र बन जाता है तो इसका मतलब ये हुआ ध्यान सबके लिए जरूरी है। मां की कोख से ही ध्यान का मार्ग मिल जाना चाहिए। अगर कोई भी महिला चाहती है कि उसकी कोख से पैदा होने वाली संतान कोई महावीर और बुद्ध बने, राम और कृष्ण बने, कोई दिव्य योगी बन करके उसकी कोख से पैदा होकर आए जो सारे संसार का कल्याण करे, वो हर महिला अपनी कोख में संतान के आते ही प्रतिदिन सुबह और शाम को ध्यान करे, उसकी ध्यान की दिव्य तरंगे उसकी कोख से पैदा होने वाली आत्मा पर ऐसा सकारात्मक प्रभाव डालेगी कि उसकी कोख से जो भी पैदा होगा उसका काम कृष्ण जैसा होगा, कंस जैसा कभी नहीं हो पाएगा। उसकी कोख से जो पैदा होगा वो राम होगा, उसकी कोख से पैदा होने वाला रावण कतई नहीं हो पाएगा। उसकी कोख से पैदा होने वाला व्यक्ति गांधी बनेगा, गॉडसे नहीं बन पाएगा। उसकी कोख से पैदा होने वाली संतान सीता बनेगी, कैकई कभी नहीं बन पाएगी। इसलिए ध्यान हर व्यक्ति की अनिवार्यता है। बच्चों को भी ध्यान कराओ, पांच मिनट से ही शुरू करो, पर बोलो तुम पांच मिनट ही ध्यान करो, शांति से एकांत में जाकर बैठो, लंबी गहरी सांसें लेने शुरू करो और सांसों में डूबते चले जाओ। पांच मिनट का यह डूबना व्यक्ति में एकाग्रता को भी साधेगा, उसकी आत्मा तक उसकी पहुंच बनाएगा, उसको अपने आप के प्रति अध्यात्ममय होने के लिए जागृत करेगा। सो हम वही मैं हूं, तो वही मैं हूं ये मार्ग देता है ध्यान का मार्ग। Meditation is the best medicine for your every life. हर व्यक्ति के लिए ध्यान एक सर्वश्रेष्ठ औषधि है। आज सारा संसार, सारा ब्रह्मांड ध्यान करने की अनिवार्यता पर जोर दे रहा है और सबको समझ में आ रहा है ध्यान सबके लिए जरूरी है। तनाव को रिलैक्स करने के लिए, चिंताओं से बाहर निकलने के लिए, समस्याओं का समाधान पाने के लिए, खुद के भीतर सामर्थ्य जगाने के लिए ध्यान जरूरी है। क्रोध इसलिए आ जाता है क्योंकि हमने कभी क्रोध को शांत करना सीखा ही नहीं। हम्म? हमने कभी मन को शांत करने का उपाय ही नहीं समझा। हमने कभी ये जाना ही नहीं कि मेरी आत्मा का गुण धर्म मूल रूप से शांति ही है। मैं शांति को महत्व नहीं देता हूं, इसीलिए मैं क्रोध करता हूं। क्रोध वे ही लोग करते हैं जिन्होंने ना आत्मा को समझा, ना आत्मा की शांति को समझा। इसलिए ऐ मेरे प्रिय आत्मन, अपनी उत्तेजनाओं को शांत करने के लिए, अपने विकारों का शमन करने के लिए हर व्यक्ति को ध्यान की शरण लेनी चाहिए। ध्यान ही धर्म का अनुष्ठान है। ध्यान करने वाला व्यक्ति स्वतः अहिंसा व्रत का अनुयायी बन जाता है। ध्यान करने वाले व्यक्ति का हृदय अपने आप ही प्रेम और करुणा से ओतप्रोत रहता है। ध्यान करने वाला व्यक्ति स्वतः ही प्रकृति और प्राणी मात्र से प्रेम करता ही करता है, क्योंकि उसे पता है जो मुझमें है वो सब में है। क्या है? अपने आप पर हाथ रखो, जो मुझमें है वो, वापस बोलो, जो मुझमें है वो सब में है, जो मुझमें है वो इनमें है, जो मुझमें है वो उनमें है, जो मुझमें है वो उनमें भी है जिन पर मैं क्रोध करता हूं, जो मुझमें है वो उनमें भी है जिनको मैं विकृत नजरों से देखता हूं। अर्थात जो मैं हूं वही सब है। सारा संसार ऊर्जा में है। अगर ऊर्जा पर महत्व देना शुरू कर दो तो ये सारे चेहरों के भेद मिट जाएंगे, लिंग के भेद मिट जाएंगे, गोरे और काले के भेद मिट जाएंगे। सोचो, आपके शरीर का तो चेहरा है, आपके मन का कौन सा चेहरा है? हैं? आपके शरीर का तो चेहरा है, हमारे शरीर का चेहरा है। किसी की नाक लंबी है, किसी की चपटी है, किसी का रंग गोरा है, काला है, सांवला है। तो अगर किसी को सफेद दाग रोग लग गया तो चितकबरा भी है। तो ये सारे चेहरे और रंग रूप किसके हैं? शरीर के हैं। मन का कौन सा चेहरा है? ऊर्जा का कौन सा चेहरा है? जब व्यक्ति अपने पार्थिव शरीर को छोड़कर निकल जाता है तब उसका कौन सा चेहरा है? और जिसको यह बोध हो गया कि सब ऊर्जा ही ऊर्जा है, फिर कैसा राग और कैसा द्वेष? फिर कैसा राग और कैसा द्वेष? भाई कैसा राग है? ऊर्जा है, तेरा मेरा संयोग है, साथ जी रहे हैं, तेरा मेरा संयोग बिखर गया, तेरी ऊर्जा तुझ में चली गई, मेरी ऊर्जा मुझ में चली गई, सारा भेद खत्म हो गया।
कहते हैं जैसे शरीर में सिर और वृक्ष में उसकी जड़ें मुख्य होती है, वैसे ही इंसान के आध्यात्मिक कल्याण के लिए ध्यान सर्वश्रेष्ठ मार्ग है। चित्त का जो स्थिर अध्यवसान है, चित्त की जो स्थिरता है, भीतर में जो हम शांति घटित करते हैं, ये शांति घटित करने का जो अभ्यास है उसी को हम ध्यान कहेंगे। जैसे कोई एक बच्चा पढ़ाई सीखने के लिए, शिक्षित होने के लिए विद्यालय जाता है, क्या बता सकते हैं वो कितने दिन, कितने महीने या कितने वर्ष तक जाता है? हैं? आपके बच्चे को आपने भेजा होगा अथवा आप स्वयं भी गए होंगे, मैं भी विद्यालय गया होऊंगा, तो मुझे शिक्षित करने के लिए कितने वर्ष तक या कितने दिन तक विद्यालय जाना पड़ा था? हाँ, एक ने कहा 19-20 वर्ष, तो एक ने कहा जब तक वो कमाने लायक ना हो जाए तब तक विद्यालय जाता ही रहता है। तो यानी कि हमने शिक्षा को साधने के लिए अपने जीवन के कितने वर्ष लगाए? 20 वर्ष। हम्म, और उसमें भी एक दिन में कितने घंटे लगाए? 7-8 घंटे। भाई साहब 7-8 घंटे तो स्कूल में लगे, उसके बाद कोचिंग के लिए गए, उसके बाद होमवर्क में अपना समय लगाया, मम्मी पापा ने, टीचर ने बैठ बैठ के पढ़ाया। अब तो घंटे जोड़ लो कितने हुए? 12 घंटे। अब कल्पना करो कि एक दिन के 12 घंटे, और उसमें भी फिर जब एग्जाम आए तो रात और दिन का भी कोई पता नहीं, और रात दिन न खाने पीने का पता, न कोई सुध, न कहीं ननिहाल जाना, न किसी की शादी में जाना, केवल एक ही काम, पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई। जैसे कि हम पढ़ाई के लिए पागल हो गए थे। तो हमने एक दिन के औसतन 12 घंटे लगाए और 20 साल तक हम लगातार लगातार लगे रहे लगे रहे, तब कहीं जाकर हम शिक्षित हुए। एक विद्वान बनने के लिए, रोजगार कमाने के लिए, शिक्षित होने के लिए आदमी 20 साल लगाता है। मैं कहता हूं ध्यान करने के लिए 20 साल तो बहुत होते हैं। अगर हम लगातार केवल 20 महीने भी अपने लगा दें तो व्यक्ति ज्ञानी होगा, आत्म संबुद्ध होगा, व्यक्ति के सारे क्रोध कषाय कटेंगे, व्यक्ति निर्मल और निर्विकार होगा, तन से भी, मन से भी और चेतना से भी।
हम तो एक चम्मच घी खाते हैं और आईने में जाकर चेहरा देखते हैं, भाई चेहरे पर चमक आई या नहीं आई। एक चम्मच घी खाया और आईने के सामने जाकर खड़े हुए, अब भाई चेहरा चमका या नहीं चमका। किसी ने कहा तेरे होंठ फट गए, नाभि में दो बूंद तेल डालो तेरे होंठ ठीक हो जाएंगे। दो बूंद तेल डालकर सोए, सुबह उठते ही आईना देखते हैं, हाँ ठीक हुए या नहीं हुए। भाई साहब, जब पढ़ने के लिए 20 साल लगा सकते हैं तो इतना पेशेंस, इतना धीरज तो धर लो कि हम 20 साल नहीं 20 दिन पूरे ध्यान करने के बाद तय करेंगे ध्यान मुझे क्या दे रहा है। हम्म? और जैसे पढ़ाई करने के लिए तो बच्चा 20 साल हर दिन के 12 घंटा, हम तो घर जाकर अगर रोज का एक घंटा भी अगर हम ध्यान कर लें तो एक घंटा भी हमें जैसे घिसते घिसते पत्थर भी शिवलिंग बन जाता है, वैसे ही एक घंटा भी ध्यान करते करते व्यक्ति अरिहंत बन जाता है। एक घंटा ध्यान करते करते भी व्यक्ति सिद्ध बन जाता है। एक घंटा ध्यान भी अगर आदमी नियमित कर ले तो मन की शांति आत्मसात हो जाती है। सफलता के तीन ही पायदान हैं। सब बोल लो, सफलता के तीन ही पायदान हैं। पहला है समृद्धि, सब बोलो नंबर एक समृद्धि। दूसरा है प्रसिद्धि, दूसरा है प्रसिद्धि, और तीसरा है मन की शांति। तीसरा है मन की शांति। पहला क्या है? समृद्धि, दूसरा है प्रसिद्धि, और तीसरा है मन की शांति। संसार का हर व्यक्ति जिस पहली सफलता की तरफ दौड़ता है वो है समृद्धि, पैसा। लोगों को लगता है जो आदमी जितना बड़ा पैसे वाला वो आदमी उतना ही बड़ा सफल हो सकता है। वो आदमी सफल हो, पर उसने सफलता का अभी तक केवल एक पायदान पार किया है। दूसरा पायदान पार करने के लिए उसके लिए दूसरा आधार चाहिए और वो है प्रसिद्धि। और प्रसिद्धि आदमी को तब मिलती है, समृद्ध आदमी को प्रसिद्धि नहीं मिलती। प्रसिद्धि उस व्यक्ति को मिलती है जो अपनी समृद्धि को जनहित के लिए उपयोग करता है, दीन दुखियों के लिए उपयोग करता है, दुनिया उनको याद नहीं करती जो अमीर चंद है, दुनिया उनको याद करती है जो दान चंद है, जो देना जानता है, जो लगाना जानता है। लोग उनको याद करते हैं। भाई लोग उनको याद करते हैं ज़्यादा जो लगाना जानते हैं। आदमी के पास एक है देने वाला, एक है लेने वाला। आप किसको याद करेंगे? देने वाले को। दुनिया उन्हें याद नहीं करती जिसने बहुत पैसा इकट्ठा किया है, दुनिया उन्हें याद करती है जिन्होंने अपनी समृद्धि का उपयोग दुनिया के लिए किया है, लोगों के लिए किया है, ऊपर उठाने के लिए जिसने उपयोग किया है। तो पहला है समृद्धि, दूसरा है प्रसिद्धि। इसलिए आपने देखा नहीं कि कोई भी व्यक्ति मंदिर में बैठकर अगर दान भी देता है तो दान देता है, पंखा भी दान दिया तब भी कहता है भाई इस पर मेरा नाम लिख दो। क्यों? दूसरी चाहत, दूसरी सफलता क्या चाहिए? प्रसिद्धि, कि भाई लोग मुझे भी पूछे, भाई मैं भी कुछ हूं, मैं भी कोई हस्ती हूं, मेरी भी कोई औकात है। तो लोग इसीलिए तो एक महिला कांच की चूड़ी पहनती है, दूसरी महिला सोने की चूड़ी पहनती है, तीसरी महिला हीरे की चूड़ी पहनती है। चूड़ियां तो भाई तीनों ने ही पहन रखी है और तीनों के लिए सुहाग की प्रतीक है, पर तीनों में चाह अलग अलग है। एक बिचारी है जो कांच की चूड़ी है, वो क्या है? वो बिचारी है। एक सोने की चूड़ी है, नहीं हमारी भी कोई औकात है। तीसरी डायमंड की चूड़ी है, भाई हम ही हैं, जो है सो हम ही हैं, हमारे सामने तेरी क्या औकात है। तो वो ईगो दर्शाने वाली हीरे की चूड़ी है। एक चूड़ी बेचारी है और एक चूड़ी जगत को अपना दम दिखाने वाली है। तो भाई चूड़ी चूड़ी है, पर एक में सहज है और दूसरे में प्रसिद्धि की चाहत है। पर तीसरी इन सबसे आगे है, और उसका नाम है मन की शांति। वो कहते हैं कि एक महिला सेठानी रही, मैडम थी, पैसे वाली, हीरे की चूड़ियों से ही हमेशा खनक दिखाने वाली। घर की नौकरानी को लगता है यार सेठानी को सब पूछते हैं, और मैडम ये नया हार कब खरीदा, ये नई चूड़ी कब खरीदी, मैडम ये तो बड़ा जोरदार आइटम पहना है आपने। उसको भी लगा यार लोग मुझे तो कोई पूछता ही नहीं है, मेरी कांच की चूड़ी पर कोई गौर भी करता ही नहीं है। एक दिन उसने ठान लिया कि मैं भी ये तारीफ पाऊंगी, मेरी भी प्रसिद्धि हो। सो घर आई, अपनी जमीन बेची, खेत बेचा, और अब कितना भी बेच ले भाई, डायमंड की चूड़ियां कहां से आएगी। पर उसने चांदी का मोटा कड़ा और उस पर सोने की झाल वाल सब लगा करके और दो चार दस बीस नगीने जड़वा करके पहनकर सेठानी के घर पर आई। पर कौन पूछे, न सेठानी ने पूछा न दूसरे सहकर्मियों ने पूछा। उसने गालियां ठोकी अपनी चूड़ी को, बोले कैसी चूड़ी है तू, तुझे कोई देख ही नहीं रहा। भाई तू प्रसिद्धि की चाह रख ले भले, पर सफलता की पहली सीढ़ी पार नहीं की तो दूसरी सीढ़ी भी तेरे काम की नहीं है। बोले कोई ध्यान ही नहीं दे रहा, सबको हाथ ऊपर करके के कहती देख भाई वो सामान वहां पड़ा है, मैंने वहां पर वो देखा, पर कोई उसके चूड़ी की तारीफ तो कर ही नहीं रहा है। उसे आया गुस्सा, उसने अपने घर में ही आग लगा दी और लोग दौड़ते दौड़ते आए आग बुझाने के लिए। इतने में ही सेठानी को पता चला, उसने भी फायर ब्रिगेड को फोन किया, वो भी दौड़ी दौड़ी आई और वो हाथ ऊपर कर कर के कह रही है अरे आग बुझाओ रे, आग बुझाओ रे, आग बुझाओ रे। सेठानी की नजर तब जाकर के उस नौकरानी के चांदी के कड़े पर पड़ी। तो सेठानी ने कहा, मैडम ने कहा, ए बाई तू ये चूड़ा कब खरीद लिया, तूने ये चूड़ी सोने की और चांदी की ये चूड़ी कब खरीदी है? बोले मैडम घंटा भर पहले ये बात पूछ लेती तो कम से कम मुझे आग लगाने की जरूरत तो नहीं पड़ती। प्रसिद्धि की चाहत केवल घर में आग लगाने का काम है। प्रसिद्धि की चाहत क्या है? ये घर में आग लगाने का काम है। कई लोगों के घर में शादियां होती हैं, खुद की औकात नहीं, मगर उधार ले ले करके, कर्जा ले ले करके, और वो छह छह मिठाइयां और छप्पन भोग की तैयारियां करते हैं। ये प्रसिद्धि की चाहत क्या है? घर में आग लगाने का काम करना है।
मैं इसीलिए कह देता हूं भाई, शादी लड़के को करनी है लड़की को करनी है, उसमें दूसरे का क्या काम है। अब बताओ, आपके घर में शादी होने वाली है और आप पूरे मंडी को न्योता देते जा रहे हैं, बताओ उन मंडी वालों का क्या काम। पर हम तो समृद्धि और प्रसिद्धि के चक्कर में अपने मन की शांति को खंडित कर बैठते हैं और ले देकर के दुनिया भर के तनाव, दुनिया भर की चिंताएं, दुनिया भर के कर्जे अपने माथे पर चढ़ा लेते हैं। परमात्मा सबको मन की शांति की दौलत देकर भेजता है। हम अपने ही कर्मों से अपने उस मन की शांति को गिरवी रख देते हैं, हम अपने मन की शांति को खंडित कर देते हैं। ध्यान हमारे उसी मन की शांति को पाने का मार्ग है। ध्यान क्या है? उसी मन की शांति को पाने का मार्ग है। अगर व्यक्ति उस मन की शांति को कभी खंडित ही नहीं होने देता तो मैं कहूँगा उस व्यक्ति को ध्यान करने की जरूरत नहीं है। वो व्यक्ति जिस रूप में भी है वो ध्यानी ही है। वो व्यक्ति ध्यानी ही है जिसके मन में सहजता है, शांति है, जो अपने मन की शांति को हर हालत में जीवित रखता है, वो व्यक्ति ध्यानी ही होता है, वो व्यक्ति योगी ही होता है, वो व्यक्ति अपने आप में ही सिद्ध होता है। उसे मंदिर में अगरबत्ती जलाने की जरूरत नहीं रहती, क्योंकि उसका मन खुद ही अपने आप में अगरबत्ती की सुगंध बना हुआ है। यहाँ हमें ये बात समझ लेनी चाहिए कि ध्यान हमारे लिए उपयोगी है। ध्यान के तीन चरण हैं। पहला है पिंडस्थ ध्यान, दूसरा है पदस्थ ध्यान और तीसरा है स्वरूपस्थ ध्यान। अर्थात जब भी हम ध्यान करने के लिए बैठते हैं तो पहले अगर वातावरण की निर्मलता के लिए, चार्ज करने के लिए ज़रूरत लगे तो सोहम या ओम का नाद करो। उसके बाद आती जाती सांसों का अनुभव करते हुए अपने मन को सूक्ष्म बनाओ, क्योंकि मन तो हमारा लगातार चारों तरफ बिखरा हुआ है। तो अपने मन की एनर्जी को पहले सांसों पर केंद्रित करो और उसके बाद हम ध्यान में उतर रहे हैं। तो ध्यान में उतरने के लिए पहली सच्चाई से हम रूबरू हो रहे हैं और वो है पिंडस्थ ध्यान। सबसे पहले अपने स्थूल शरीर पर ध्यान करो।
तो स्थूल शरीर पर ध्यान करना आसान होता है। स्थूल शरीर पर ध्यान करने से चित्त की चंचलता अपने आप बिना प्रयास के ही चंचलता हमारी कम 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 होने लग जाती है। तो शरीर पर ध्यान करने से बहुत बड़ा फायदा यह होता है कि जब हम ध्यान करते हैं तो ध्यान की ऊर्जा शरीर पर हम जहां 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 हम केंद्रित करते हुए आगे बढ़ते हैं, वहां हर भाग की हीलिंग, हर भाग का उपचार अपने आप होता चला जाता है। जैसे यहां चार जगह अगर गड्ढे हैं और हवा चलेगी तो अपने साथ मिट्टी उड़ाती हुई लाएगी और गड्ढों को अपने आप भरती हुई आगे उड़ जाएगी। वैसे ही ध्यान हम शरीर पर कर रहे हैं तो शरीर पर ध्यान करने से अपने आप ही रोग कटेंगे, अपने आप ही हीलिंग होगी, अपने आप ही रेकी अर्थात मन की शक्ति के द्वारा स्वयं का उपचार करने का सामर्थ्य हम में है। तो पिंडस्थ ध्यान सबसे पहले करो। विपश्यना ध्यान विधि में तो लगातार सात दिन तक केवल पिंडस्थ ध्यान ही होता है, ऊपर से लेकर नीचे तक, नीचे से ऊपर तक, बस केवल यही ध्यान करते रहो और अपने पिंड पर ध्यान करते हुए राग द्वेष से मुक्त बनो, स्वयं के भीतर अधिक से अधिक अपनी समता साधो। हम लगभग दस मिनट तक पिंडस्थ ध्यान करते हैं, चींटी की गति से चलते हुए। हम चाहें तो केवल एक मिनट में भी शरीर का अनुभव कर सकते हैं, एक सेकंड में भी अनुभव कर सकते हैं और दस मिनट तक भी हम अपने शरीर का अनुभव कर सकते हैं। तो अपने भटके हुए मन को, मन की ऊर्जा को साढ़े तीन हाथ काया के लोक में हम स्थिर करते हैं और एक एक भाग से गुजरते हुए शरीर की सच्चाई से रूबरू होते हैं। हम अनुभव करते हैं ये शरीर क्या है, शरीर की प्रकृति क्या है, शरीर के संवेदन क्या है, शरीर में कहाँ सुखद स्थिति है और कहाँ दुखद स्थिति है। कल वहाँ सुखद स्थिति थी, आज वहाँ पर दर्द है, आज जहाँ पर दर्द है कल वहाँ पर ही अनुकूलता आ जाती है। हम शरीर के सत्य से रूबरू होकर पिंडस्थ ध्यान करते हैं। दूसरे चरण में पदस्थ ध्यान है। पदस्थ ध्यान अर्थात हमारा ध्यान का लक्ष्य था अपने आप में उतरना, अपने आप को जानना और अपने आप का रूपांतरण करना। तो हम शरीर को संचालन करने वाली मूल शक्ति आत्मशक्ति के बारे में हम फिर हम 10 मिनट तक धैर्यपूर्वक उसका ध्यान करते हैं, उसके बारे में चिंतन करते हैं, उसके स्वरूप के बारे में अपना मनन करते हैं और इस तरह से यह पहचानते हैं कि मैं आत्मा हूँ, मैं आत्मा हूँ, मैं आत्मा हूँ। अभी तो मन को जो याद है वो यही याद है, मैं केसरी चंद हूँ, मैं लक्ष्मी बाई हूँ, मैं अरिहा या ईशा हूँ। अभी तो हमें ये याद है, जो नाम दिया हुआ है हमें केवल वो याद है, पर हमें ये याद नहीं है कि मैं आत्मा हूँ। व्यक्ति का सबसे बड़ा अज्ञान यही है कि व्यक्ति अपने उस मूल तत्व को भूल चुका जो कि जीवन का, जन्म मरण का, व्यक्ति की शाश्वतता का आधार है, जिसे नाम दिया गया है आत्मा। आत्मा को आप चाहे सोल कहो, सेल्फ कहो, रूह कहो, प्राण कहो, ये सब शब्द पर्यायवाची शब्द है। मूलतः आत्मा यानी मैं स्वयं। तो अप, अपने उस मूल तत्व के बारे में हमें हम विचार करते हैं। अपने मन में जो विचार की धाराएं चल रही है उनको भी हम आत्ममुखी बनाते हैं और पुनः पुनः अपने आप से यह सत्य घटित होता हुआ अनुभव करते हैं, कहते हैं, खुद को प्रेरित करते हैं कि मैं आत्मा हूँ। अनुचिंतन करो, पदस्थ ध्यान, मैं आत्मा हूँ, शांति मेरा स्वभाव है, चित्त मैं चैतन्य रूप हूँ, मैं आत्मविश्वास से ओतप्रोत हूँ, मैं बाहरी निमित्तों से भयभीत होने वाला नहीं हूँ। आनंद मेरी प्रकृति है, मेरी आत्मा का मूल स्वभाव क्या है? आनंद। इसलिए अपने आप से वादा करो, मैं अपने आप में हमेशा आनंदित रहूंगा। क्या है वादा? अगर आप हर हालत में आनंद में रहते हैं तो समझ लो जो व्यक्ति जितनी देर आनंद में रहा वो व्यक्ति उतनी ही देर आत्मा में रहा। और आनंद को जैसे हम खंडित करके चिंता, तनाव, अवसाद में आ जाते हैं, हम अपनी आत्मा से दूर हो जाते हैं। जो आत्मा के नज़दीक है वो परमात्मा के नज़दीक है, और आत्मा के नज़दीक वही है जो सदा बाहर आनंदित रहता है। इसलिए कोई पूछे कैसे हो, दोनों हाथ ऊपर उठा कर बोलो कैसे हो, आनंदित हो। हैं? अगर शरीर कभी बीमार पड़ जाए, हॉस्पिटल में भी भर्ती होना पड़े ना, और पूछने आ जाए चाचा जी और भाई अशोक कैसे हो, क्या करना, हाथ ऊपर उठाना और कहना क्या हूं। थोड़ा दिल से बोलकर देखो तो, थोड़ा ही हूं, थोड़ी मस्ती अंदर तक उतरते हुए, मन में आंखों में तरंग जाने दो, मैं आनंदित हूं।
आनंदित हूँ, आनंदित हूँ, आनंदित हूँ, मजे में हूँ। कैसे हूँ? मजे हूँ, मस्त हूँ। कोई लेना नहीं, कोई देना, लफड़ा मोल नहीं लेना है, ना लोड लो ना लोड दो। जहां लगता है यहाँ प्यार भरा वातावरण है, जरूर जाओ बीच में और आनंद लेकर आ जाओ। जहां लगे यहाँ लफड़ा चल रहा है, साइड से कन्नी अपनी काट लो, वहां से खिसक जाओ। लफड़े में हाथ नहीं डालना। जिंदगी का असली आनंद यही है कि लफड़े में हाथ नहीं डालना। जब तक रखोगे मस्ती को जिंदा, तब तक रहेगी हस्ती भी आपकी जिंदा। हम्म? मस्ती जब तक रहेगी जिंदा, तब तक हस्ती भी रहेगी जिंदा। तो आनंद अपना स्वभाव है, सत चित आनंद, सच्चिदानंद। हमने एक दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन, पहले दिन शांति, दूसरे दिन चैतन्य रूप और तीसरे दिन आनंदमयी स्वरूप का ध्यान करते हुए अपनी आत्मा में रमण करने के लिए चार कदम हमने आगे बढ़ाए। और तीसरा चरण है स्वरूपस्थ ध्यान। चाहे पाँच मिनट ही, दो मिनट ही, एक मिनट ही हम उस स्वरूपस्थ ध्यान को कर पाए हों, पर वो दो दो पाँच मिनट का स्वरूपस्थ ध्यान ही हमें वास्तविक शुद्ध आत्मा का बोध, एहसास और अनुभव कराता है। और वो एहसास कराता है सो हम वही मैं हूँ। ध्यान दिव्य मार्ग है, प्राणी मात्र के कल्याण का मार्ग है, ये मन की शांति का मार्ग है, ये चिर यौवन का मार्ग है, ये जियो तो जीवन का मार्ग है और मरो तो मुक्ति का मार्ग है। कुल मिलाकर के प्राणी मात्र के कल्याण के लिए ये सर्वश्रेष्ठ मार्ग है जो सबको जीना चाहिए, सबको प्रेरित किया जाना चाहिए। और इस मार्ग को जी करके हम अंदर के ज्ञानी, अंदर से अमृत होने के लिए अपने आप को समर्पित करते हैं। धर्म ग्रंथ कहते हैं तुम अमृत के पुत्र हो तो अमृत तभी बनेंगे, मृत्यु से पार तभी होंगे जब हम मूल रूप से प्रतिदिन ध्यान को अपने जीवन में जिएंगे। ध्यान के मार्ग अनेक हो सकते हैं, कुल मिलाकर सारे मार्ग व्यक्ति को स्वरूपस्थ करने के मार्ग हैं। पिंडस्थ ध्यान स्थूल है, पदस्थ ध्यान मध्यम है और स्वरूपस्थ ध्यान सूक्ष्म है। शुरुआत पिंडस्थ ध्यान से करो। जब पिंडस्थ ध्यान और सब अच्छे ढंग से होने लग जाए तो पिंडस्थ को छोड़ दीजिएगा, पदस्थ और स्वरूपस्थ में आइएगा। जब ध्यान में खूब सहज आनंद लग जाए तो पदस्थ को भी छोड़ दीजिएगा। केवल एक ही ध्यान है और वो है स्वरूपस्थ ध्यान, स्वयं के द्वारा स्वयं में स्थित होना। परमात्मा आप सबका कल्याण करे। ध्यान का मार्ग आप सबको दिव्य शुभ मंगलमय फल प्रदान करे।